नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ, वीडियो हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए माझीघाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे से संबंधित। ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के लिए ज़मीनों की रजिस्ट्री के बावजूद भी नहीं हो रहा है भुगतान। दोस्तों, यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए पूरी डिटेल में वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं माझीघाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के बारे में और आखिर मुद्दा क्या है, क्यों अभी रजिस्ट्री होने के बाद भी भुगतान नहीं हो रहा है और क्या किस लिए किसान भाई आंदोलन कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले पॉइंट नंबर वन पर बात कर लेते हैं कि क्यों किसान भाई आंदोलन कर रहे हैं। मेन रीजन है उसका सर्किल रेट को लेकर के किसानों का यह आरोप है कि सरकार जो ज़मीन है वो औने पौने दामों पर खरीद रही है, अर्थात जो प्रेजेंट टाइम में सर्किल रेट है उसके अकॉर्डिंग ना खरीद करके पहले के जो सर्किल रेट डिसाइड किया हुआ है उसके अकॉर्डिंग सरकार जो है ज़मीनों को खरीद रही है। इसीलिए किसान भाई आंदोलित हैं, आंदोलन कर रहे हैं। इसी बीच माझीघाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे से संबंधित बैरिया तहसील के क्षेत्र से 16 राजस्व ग्रामों की ज़मीन जो कि 125 हेक्टेयर भूमि को यूपी एडा के द्वारा अधिग्रहित किया जाना है, उसमें से अब तक 6 हेक्टेयर ज़मीन का अधिग्रहण यानी कि रजिस्ट्री एक सौ बावन किसानों के द्वारा की जा चुकी है, जबकि रजिस्ट्री में एक से दो दिन के भीतर किसानों के खातों में पैसा भेजने का प्रावधान है, लेकिन अभी तक उन किसानों के बैंक खातों में पैसा नहीं आया है। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार माझीघाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे में जिन किसानों की ज़मीनों का मुआवजा देना है, अर्थात जिनकी रजिस्ट्री हो चुकी है, उप जिला अधिकारी के अनुसार उनकी सूची बनाई जा रही है। जल्द ही उनके भुगतान के लिए सूची संबंधित विभाग को भेजी जाएगी और जल्द से जल्द उनका भुगतान किया जाएगा। दोस्तों, यह एक छोटा सा वीडियो था माझीघाट ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे से संबंधित जो प्रेजेंट टाइम में वहाँ की सिचुएशन है, वहाँ पे क्या चल रहा है, क्या सर्किल रेट सरकार बढ़ाएगी या नहीं बढ़ाएगी, कब तक किसानों का जो रजिस्ट्री कर चुके हैं उनका भुगतान कब तक किया जाएगा, जैसे ही जो भी जानकारी हमारे तक आती है, हम आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से जानकारी दोस्तों उपलब्ध कराते रहेंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी कोई भी वीडियो अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।